जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त बलवीर सिंह और स्वागत है आपका पहलवान वर्सेस बॉडी बिल्डिंग चैनल पर। दोस्तों, कई सारे कमेंट्स आ रहे थे कि वर्कआउट करने के बाद डाइट क्या खाना, उसके बारे में कुछ जानकारी दो। जानकारी तो बहुत है दोस्तों, जिसके ऊपर कम से कम 25 से 30 वीडियो बनेंगे और स्टार्टिंग में मैं ये फर्स्ट पार्ट बना रहा हूँ, जो कि सिर्फ एक बेसिक है। पहलवानी रहने दो, बॉडी बिल्डिंग रहने दो, बहरहाल जो भी वर्कआउट आप कर रहे हैं उसके लिए। तो शुरुआत में दोस्तों सुबह से शुरुआत करेंगे। जब आप सुबह सुबह उठते हैं, तालीम अखाड़ा जो भी वर्कआउट करने जा रहे हैं आप, वहाँ पर जाने से पहले, वॉशरूम जाने से पहले सुबह सुबह उठते की गुनगुने पानी में थोड़ा सा शहद डाल के पी लेना। उसके बाद वॉशरूम को जाना तो थोड़ा आपको आसानी रहती। आपका पेट जितना साफ़ रहेगा, आपकी मेहनत भी उतनी अच्छी रंग लाएंगी और आपको आंखों भी लगेगा खाना, मेहनत भी अच्छे से होंगी। आपको सांस की तकलीफ़, बहुत सारे पहलवान भाइयों को सांस की तकलीफ़ आती, सबको सांस जल्दी बढ़ जाता और खाना खाते कोई खाना आंख होने लगता। उसके लिए अपना पेट साफ़ रहना बहुत ज़रूरी है। होने के बाद में वॉशरूम को जाके आने के बाद कुछ भी एक फ्रूट खा लेना है आपको। जो वेट बढ़ाना चाह रहे उन्होंने थोड़ा सा घी खा सकते हैं, घी या बटर मस्का ये खा सकते हैं। नहीं मेरे दूसरे और कुछ मास गेनिंग के बारे में सोचने जा रहे हैं तो फ्रूट्स खा सकते हैं। एक फ्रूट, एक सेब या एक माउस, कुछ भी जिम को या तालीम को जाने से पहले। उसके बाद जाके आपकी जो मेहनत करते हैं आप, जितनी भी आपके कितने दो तीन घंटे जितनी भी वर्कआउट कर रहा कर रहे हैं, दो तीन घंटे वर्कआउट जितनी भी आपकी चल रही, उसके बीच में अगर आपको प्यास लग रही तो दोस्तों मिश्री की डली आती है, एक मिश्री की मोटी वो तागे वाली डली आती ना टुकड़ा, उसको थोड़ा सा तोड़ के आपके दाढ़ में लगा लेना, जिससे आपको पानी आते रहेगा और प्यास नहीं सताएंगी। और चाहे तो आप मुनक्के का पानी भी पी सकते हैं बीच बीच में, चाहे तो थोड़ा सा एक टेन ट्वेंटी एम एल उतना मुनक्का का पानी भी पी सकते हैं आप। आपकी मेहनत ख़त्म हो रही, तालीम ख़त्म हो गई, तालीम ख़त्म होने के बाद आपको इमीडिएटली ठंडा ही पीना, बादाम की ठंडा ही पीना है। तालीम के अंदर आप जब पानी नहा लेते, पानी नहाते कि आपको ठंडा ही पीना है। ठंडा ही पी के घर को आना है वापस। घर को आने के बाद में आपका जो भी है फ्रूट्स हो गए, जो भी खाना खा रहे हैं आप, वेज होने दो या नॉन वेज होने दो, उसके साथ उससे पहले आप फ्रूट्स ज़रूर इन्वॉल्व करिए आपके खाने में। खाना खा लिए, थोड़ा रेस्ट कर लिए, सो गए। फिर जैसा आपका शाम में फिर से वापस से अखाड़े का टाइम होता, तो जिसको ज़्यादा वर्कआउट जैसे कि ज़ोर पानी करना है और जिसको जल्दी थकना नहीं है, वो टाइम पे दोस्तों आप एक शिलाजीत का कतरा या एक छोटी सी टुकड़ा शिलाजीत का डाल के जा सकते हैं।
प्री वर्कआउट के टाइप में अखाड़े को जाने से पहले शिलाजीत का टुकड़ा, अगर आप शिलाजीत का छोटा सा सेवन करके आप जा रहे गुनगुने पानी में, तो जो मेरा भाई दो घंटे जोर करता उसकी सांस दुगनी हो जाएंगी, तीन से चार घंटे करेंगे उन्हें। होने के बाद सेम रूटीन, जैसा मेहनत ख़त्म होती ठंडा ही पीना। उसके बाद आने के बाद में घर में आके जो भी अपना घर का खाना है, वेज हो या नॉन वेज हो, तो ज़्यादातर दोस्तों रोटी पे कम ध्यान देना है। नॉन वेज या वेज जो भी खा रहे हैं आप उसके ऊपर और फूड्स के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है आपको। होने के बाद में सोने से पहले आपको दूध का सेवन करना है। दूध का सेवन या तो दूध के अंदर हल्दी और घी डाल सकते हैं आप, नहीं तो फिर सबसे बेस्ट त्रिफला और दूध। ध्यान रखो दोस्तों, दिन भर में आप कभी भी दिन में दूध का सेवन लेना ही नहीं है। रात के डिनर के बाद सोने से पहले। सुबह में आप जूस ले सकते हैं, ठंडे के बाद घर को आने के, घर खाना खाने के बाद जूस ले सकते हैं आप कौन से भी। दोपहर में छाछ का सेवन कर सकते हैं और सुबह दोपहर शाम तीन टाइम आपको लेना, कम से कम दो टाइम तो भी आपको अश्वगंधा लेना है। टैबलेट टैबलेट के टैबलेट भी हो सकती हो या पाउडर भी हो सकती। रात में खाने के बाद दूध और त्रिफला लीजिए ज़रूर, लेकिन तो आपका पेट जितना साफ़ रहेगा आपको उतना बेनिफिट मिलता रहेगा, आपके जिस्म को अच्छे से लेगा। तो ये पहला भाग था दोस्तों, हमारे साथ बने रह गए अगले भाग के लिए। अगले भाग में आपको मैं बताऊंगा कि चांदी की रोटी कैसा बनती। शायद ये नई बात है आप लोगों के लिए, लेकिन यकीन मानिए आपको मज़ा आएगा। अगले वीडियो में तैयार रहिए, तब तक के लिए जय हिंद।